ओम शांति। 6 सितंबर 2022 की साकार मुरली से होमवर्क। Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे, श्रेष्ठ पुरुषार्थ द्वारा श्रेष्ठ प्रारब्ध बनानी है। श्रेष्ठ पुरुषार्थ अर्थात श्रेष्ठ स्मृतियों में रहकर लक्ष्य और लक्षण को समान बनाना। तो आज सारा दिन श्रेष्ठ स्मृतियों को इमर्ज रखेंगे। जैसे कि आज विशेष अटेंशन ज्ञान, योग, धारणा, सेवा के ऊपर बाबा ने बताई है। ज्ञान की श्रेष्ठ स्मृति आज हम इमर्ज करेंगे। मैं ब्राह्मण ऊंच चोटी हूँ। बाबा ने कहा तुम ब्राह्मणों की इस समय महिमा है, देवताओं की नहीं। तो हम ब्राह्मण ऊंच चोटी है, इस स्मृति के स्वरूप में आज सारा दिन रहेंगे। आत्म स्मृति का तिलक, दृष्टि आत्मिक, वृत्ति शुद्ध और कर्म हमारा दूसरों को ज्ञान सुनाना, श्रेष्ठ कर्म, शुद्ध अन्न और इसके साथ साथ मर्यादा और पवित्रता का जनेऊ पहन करके रखना है। तो दृष्टि, वृत्ति, कर्म, धर्म, शुद्धता, पवित्रता, इन सब बातों पर अटेंशन देते हुए आज हम सेवा करेंगे तो हम महिमा लायक बन जाएंगे। दूसरा हमारा ध्यान बताया बाबा ने खिंचवाया योग के ऊपर। योग का, योग के लिए भी हम श्रेष्ठ स्मृति इमर्ज करेंगे। मैं शिववंशी हूँ, इस निश्चय में रह करके बाप को याद करना है। वंश अर्थात घराना, तो बाबा को याद करने के लिए स्वदेश, आदेश, उद्देश्य, इसका आज हम अटेंशन रखेंगे। जैसे ही स्वदेश को याद करते हैं तो देह भान से मुक्त होना सहज हो जाता है, क्योंकि वहाँ निराकारी दुनिया है तो निराकार बनना है। आदेश, बाबा का जो आदेश है लौकिक के बीच में रहते हुए पारलौकिक बाप को याद करना है। उद्देश्य, हमारा उद्देश्य है बाबा की याद से विकर्मों को भस्म करके ऊंच पद पाना और बाबा का संदेश देना है, सबको बाप का परिचय देना है। तो इन बातों को स्मृति में रखते हमारी श्रेष्ठ, श्रेष्ठ स्मृति रहेगी और हमारा पुरुषार्थ भी श्रेष्ठ होता रहेगा। तीसरा है धारणा। तो धारणा के लिए श्रेष्ठ स्मृति बाबा ने बताई। अब हमें ये ध्यान रखना है धारणा करते समय कि हम सेवा में बहुत तीखे हैं, हम उनसे बहुत तीखे हैं, हम बहुत सेवा करते हैं, इन बातों का अहंकार ना आ जाए।
माया पर जीत पाकर ताकतवर बनना है, इस बात पर अटेंशन देना है। ये धारणा रखती, रखनी है सेवा करते भी कि मुझे एक रस रहना है। सर्व शक्तियों से संपन्न बन करके हलचल की परिस्थिति में भी <clears throat> अचल बनना है। एक रस रहने के लिए एक बाबा के साथ ही सर्व संबंधों का रस रखना है, लेना है। और सेवा करने के लिए अटेंशन देना है। मेरी विशाल बुद्धि, त्रिकालदर्शी बुद्धि हो और सेवा करते समय थकना नहीं है और सेवा करने की नई नई युक्तियां रचने के लिए विचार सागर मंथन करना है और विश्व कल्याण के अर्थ अपनी वृत्ति को बेहद की बनाना है। और सेवा क्या करनी है? महाभारत के यथार्थ अर्थ को बताना है। ये सेवा आज हमें करनी है। भगवान है और पांडव का अर्थ क्या है, सदा विजयी। इस तरह बाबा एक धर्म की स्थापना करते हैं, अनेक धर्मों का विनाश कैसे करते हैं, ये सब बातें लोगों को समझा करके सेवा करनी है। ये प्रारब्ध ही हमारी श्रेष्ठ प्रारब्ध बना देता है अगर ये पुरुषार्थ करेंगे। ओम शांति।